जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं इस वर्ष 2021 में शीतला सप्तमी का व्रत कब रहेगा, इसका शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इसकी पुण्यदायिनी व्रत कथा भी आज आपको हम सुनाएंगे। तो शीतला सप्तमी के दिन माता शीतला देवी की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करने से माता शीतला के आशीर्वाद से समस्त दुख संकटों का नाश होता है और जीवन पूरा सुखमय रहता है। तो मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो शीतला सप्तमी पर शीतला माता का पूजन अर्चन किया जाता है। माता शीतला को सौम्यता का प्रतीक माना गया है। इनके हाथ में झाड़ू और मटका होता है। तो ऐसी मान्यता है कि जो भी भक्त माता शीतला को प्रसन्न कर देता है उसे सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद भी मिलता है और जीवन उसका सुखमय व्यतीत होता है। तो इस वर्ष 2021 में शीतला सप्तमी का व्रत रहेगा, दिनांक 4 अप्रैल 2021 को रहेगा। तो शीतला माता का स्वरूप इस प्रकार से है। गर्दभ यानी गधा इनका वाहन होता है। इनके हाथों में झाड़ू और एक मटका होता है। झाड़ू सफाई का प्रतीक होता है और माता के दूसरे हाथ में रखे मटके में हजारों देवी देवताओं का वास माना जाता है। इन्हें रोगों को दूर करने वाली माता भी कहा गया है। तो शीतला सप्तमी की पूजा विधि इस प्रकार से है। माता के प्रसाद के लिए परिवारजनों के भोजन के लिए एक दिन पहले भोजन पकाना चाहिए। माता को साफ सफाई पसंद होती है, इसलिए सब कुछ साफ सुथरा आपको रखना चाहिए। इस दिन प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए, स्नान करना चाहिए और इस व्रत का संकल्प लेकर के विधि विधान से माता शीतला की पूजा अर्चना करना चाहिए। पहले दिन बने हुए यानी बासी भोजन का भोग अर्पित करना चाहिए। ठंडा भोजन इन्हें भोग में लगाया जाता है। साथ ही शीतला सप्तमी अष्टमी व्रत की कथा सुनना चाहिए अथवा पढ़ना चाहिए। तो शीतला सप्तमी की पुण्यदायिनी व्रत कथा इस प्रकार से है। इस कथा को इस दिन श्रद्धापूर्वक श्रवण करने से माता शीतला देवी की विशेष कृपा मिलती है। उनके आशीर्वाद से जीवन सुखमय रहता है। तो यह कथा इस प्रकार से है कि एक बार शीतला सप्तमी के दिन एक बुढ़िया व उसकी दो बहुओं ने यह व्रत रखा था। उसी दिन सभी को बासी भोजन करना था, इसलिए पहले दिन ही भोजन पका लिया गया था। लेकिन दोनों बहुओं को कुछ समय पहले ही संतान की प्राप्ति हुई थी और कहीं बासी भोजन खाने से वह उनकी संतान बीमार नहीं हो जाए, इसीलिए बासी भोजन ग्रहण नहीं करके अपनी सास के साथ माता की पूजा अर्चना करने के पश्चात पशुओं के लिए बनाए गए भोजन के साथ अपने लिए भी भोजन बना करके उनका चूरमा बना करके खा लिया गया।
जब सास ने बासी भोजन ग्रहण करने की कही तो काम का बहाना बना करके टाल गई। उनके इस कुकृत्य से माता शीतला कुपित हो गई और उन दोनों ने के जो नवजात शिशु थे उन्हें मृत मिले। जब सास को पूरी कहानी पता चली तो उसने दोनों को घर से निकाल दिया। दोनों अपने शिशु के शवों को लिए जा रही थी। तब एक बरगद के पेड़ के पास रुक करके विश्राम के लिए ठहर गई। वहीं पर ओरी व शीतला नाम की दो बहनें बैठी थी, जो अपने सर में पड़ी जुओं से बहुत परेशान थी। दोनों बहुओं को उन पर दया आई और उनकी मदद की। सर से जुएं उनकी खत्म हुई और उन्हें कुछ चैन मिला और बहुओं को उन्होंने आशीर्वाद दिया कि तुम्हारी गोद हरी भरी हो जाए। तब उन्होंने कहा कि हरी भरी गोद हमारी लुट गई है। इस पर शीतला ने लताड़ लगाते हुए कहा कि पाप कर्म का दंड तो तुमको भुगतना ही पड़ेगा। तो बहुओं ने पहचान लिया कि साक्षात माता शीतला है, तो चरणों में पड़ गई और क्षमा याचना की। माता को भी उनके पश्चाताप करने पर दया आई और उनके मृत बालक जीवित हो गए। तब दोनों खुशी खुशी गांव में लौट आई। इस चमत्कार को देख करके सभी हैरान रह गए। इसके बाद पूरा गांव माता शीतला की पूजा अर्चना करने लगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर अवश्य करें, जिससे कि अधिक से अधिक भक्तजन इसका लाभ प्राप्त करते रहें, इसका पुण्य फल आपको भी मिलता रहे। और आप हमारे वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।